नमस्कार दोस्तों, मैं विजय आप सभी का अपने YouTube channel Garima IAS में स्वागत करता हूं। आज 30 नवंबर 2017 है और दिन है बृहस्पतिवार। फ्रेंड्स, जो कल की न्यूज़ है उसमें जो है काफ़ी चीज़ें जो है इंपॉर्टेंट है, थोड़ा आप लोग उसको ज़रूर सुनने का प्रयास कीजिएगा और नोट करने का भी प्रयास कीजिएगा प्लीज़, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। कल जो है कुछ घटना घटित हुई हैं उसको थोड़ा आप लोग लिखिए। और आज जो है विदेश मंत्री आप लोगों को पता होगा गई हुई हैं रसिया में, वहाँ के एक सोची शहर है, एक शहर का नाम है सोची, वहीं पे गई हुई हैं। किस लिए गई हुई हैं तो ज़रा सुनिएगा। वह शंघाई सहयोग संगठन में हिस्सा लेने के लिए रूस में गई हुई हैं। ठीक, आप लोग इनको थोड़ा याद रखिएगा। और एक और न्यूज़ था, हम इसको बताते हैं अभी विस्तार से। सबसे पहले जो है कुछ हेडिंग्स को सबसे पहले सुन लीजिए। यह जो था आपको शंघाई से रिलेटेड। और दूसरा था कि उत्तर कोरिया जो है आईसीबीएम का परीक्षण किया है और वह जो आईसीबीएम है इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल, अंतर महाद्वीपीय मिसाइल जो है, बैलिस्टिक मिसाइल जो है, वह पूरे अमेरिका को जो है, अमेरिका को अब अपने जद में रखे हुए है, अर्थात अमेरिका के किसी भाग तक जो है वह मिसाइल जो है पहुंच सकता है। यह जो है जब परीक्षण इसका जब किया उत्तर कोरिया, अर्थात वहाँ के जो तानाशाह हैं किम जोंग उन, वो जो है जापान के तरफ जो है जापान सागर में इसको हज़ार किलोमीटर की दूरी तक जो है जाकर के गिरा हुआ है। और जापान के विशेष आर्थिक क्षेत्र, आर्थिक क्षेत्र हम आपको बताए हुए हैं, जब आप भूगोल के पहले चैप्टर को आप लोग देखिएगा तो उसमें अनन्य आर्थिक क्षेत्र है, उसके बाद सागर क्षेत्र है, और शुरू में आधार रेखा से जब आगे की तरफ बढ़िएगा तो आपको वे सारी चीज़ें मिलेंगी। तो जापान के जो आर्थिक क्षेत्र है, विशेष आर्थिक क्षेत्र, उसी में जो है जाकर के गिरा है। ठीक, तो ये थी। और एक और न्यूज़ था कि मौजूदा वित्त वर्ष अर्थात दूसरी तिमाही जो चल रहा है जुलाई से सितंबर का वित्त वर्ष जो चल रहा है अभी वर्तमान का मौजूदा वित्त वर्ष जो है, इसकी तिमाही का जो है जीडीपी का आंकड़ा आज जो है प्रस्तुत होने वाले हैं, उसको जो है कल हम आप लोगों को बताएंगे कि क्या क्या है उनमें। पहली तिमाही का जो आंकड़ा था वो अप्रैल से जून के जो बीच में आता है, पहला तिमाही होता है, तो अप्रैल से जून के बीच में जो आया था उस समय आर्थिक विकास की दर जो बताई गई थी पाँच दशमलव सात था, अर्थात फाइव पॉइंट सेवन लिख लीजिएगा, अप्रैल से जून के मध्य। पहली तिमाही अप्रैल से जून, दूसरी तिमाही का जो है आने वाला है जुलाई से सितंबर के बीच में, आज ही आने वाला है आंकड़ा जीडीपी का। आर्थिक विकास की दर जो है लगभग लगभग संभव जताई जा रही है कि छः के आसपास होगा। देखते हैं क्या होता है, शाम तक जो है आ, आ जाएगी न्यूज। और एक और न्यूज था जो आठवां वैश्विक उद्यमिता सम्मेलन जो है आज उसका आखिरी दिन है, और इसमें जो है नीति आयोग के सीईओ जो हैं अमिताभ कांत और वे और प्रसार भारती के जो सीईओ हैं शशि शेखर वेम्पति, वे दोनों हैं जो इसको संबोधित करने वाले हैं उस मंच को, इस आठवें वैश्विक उद्यमिता सम्मेलन को। हम इसको जो है पहले हमेशा से बताए बताते आए हैं, इसके बारे में हम काफ़ी ब्रीफ करके बताए थे। 2010 से जो है इसकी शुरुआत हुई थी वाशिंगटन में, अमेरिका के राष्ट्रपति उस समय वर्तमान में जो थे बराक ओबामा, उन्हीं ने जो है इसकी शुरुआत की थी।
एक और न्यूज़ था कि भारत और सिंगापुर के बीच जो है सुरक्षा सहयोग बढ़ाने हेतु जो है और आतंकवाद को लेकर सहमति बनी है उसके विरोध में कि आतंकवाद से निपटने के लिए जो है मिलकर काम किया जाएगा। इस पर दोनों देशों के बीच जो है सहमति बनी है और समझौते हुए हैं। इसमें एक और हुई है कि दोनों देशों के जो इनमें जो समझौता यह हुआ है, यह भारतीय जो रक्षा मंत्री हैं निर्मला सीतारमन ये और वहाँ के सिंगापुर के रक्षा मंत्री अंग एंग हेन है, अंग एंग हेन, इन दोनों के बीच में जो है आप लोग को ये समझौता हुई है। और इसमें भारतीय नौसेना के जो भी जंगी जहाज़ हैं इनको सिंगापुर के चांगी बंदरगाह है एक, वहीं पे जो है रुक सकेगी अब। मतलब ऐसा समझौता हुआ है कि वहाँ पे सिंगापुर में जो वो बंदरगाह है वहाँ पे जाकर रुक सकेंगे और यहाँ के जो भी नौसेना है, जो भी जवान है, वो वहाँ पर अस्थायी रूप से रुक सकेंगे। उनको जो भी चीज़ें लेनी हो या अपने युद्ध से संबंधित जो भी सेना से संबंधित साजो सामान की जो है पूर्ति के लिए वहाँ पर रुक सकते हैं। और द्विपक्षीय समझौते के तहत जो है भारत और सिंगापुर के जो समझौते हुए हैं उसमें समुद्री सुरक्षा से संबंधित और सेनाओं के संयुक्त अभ्यास, अर्थात दोनों सेनाएँ जो है मिल करके अपनी युद्ध कौशल को जो है बेहतर बनाने का प्रयास करेंगी और नौ सेनाओं के जवान जो है एक दूसरे के यहाँ अस्थायी रूप से जो है रहेंगे, ये भी आप लोग को बता ही चुके हैं। तो यही चीज़ें हैं, आप लोग इतना ज़रूर देखिएगा, कहीं भी अगर इससे संबंधित जो है आपको न्यूज़ आर्टिकल मिले आप लोग ज़रूर पढ़ने का प्रयास कीजिएगा। ये जो है आप वैश्विक उद्यमिता सम्मेलन, जो आठवां वैश्विक उद्यमिता सम्मेलन है, इससे रिलेटेड जो है आप निश्चित तौर पे आप लोग इससे जो है कहीं भी अगर आपको मिलता है आर्टिकल उसको विशेष रूप से पढ़िएगा। और ये जो आंकड़ा आने वाला है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और ये जो था आपको शंघाई सहयोग संगठन, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसका जो फुल फॉर्म होता है एस सी ओ, इसका शॉर्ट है एस सी ओ, फुल फॉर्म होता है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, ठीक, देख लीजिएगा। यह जो है यूरेशियाई राजनीतिक, आर्थिक और सैन्य संगठन है। क्या है? यूरेशियाई राजनीतिक, आर्थिक और सैन्य संगठन। अब यूरेशिया का मतलब होता है यूरोप और एशिया, यूरोपीय देश और एशिया जो है सम्मिलित रूप से जो है इसमें शामिल है, रसी रूस जो है इसमें शामिल है, आप लोगों को पता होना चाहिए। इस संगठन की शुरुआत जो है संघाई फाइव के रूप में हुई थी 26 अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे में। इस संगठन की शुरुआत किस रूप में हुई थी? तो संघाई फाइव के नाम से जाना जाता था। उसमें 26 अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे को हुई थी, जिसमें कि ची, चीन था, कजाकिस्तान था, किर्गिस्तान था, रूस था, ताजिकिस्तान था। कौन कौन था? चीन, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस और ता, ताजिकिस्तान। ये पाँच देश जो थे उस समय सम्मिलित थे इसमें। और उस समय जो था उज्बेकिस्तान शामिल नहीं था। उज्बेकिस्तान को जो है 15 जून 2001 को इसमें शामिल किया गया। और इसकी जो आधिकारिक भाषा है चीनी और रूसी है, ठीक, याद रखिएगा। इसकी जो आधिकारिक भाषा है शंघाई सहयोग संगठन का, यह जो है चीनी और रूसी है। इसमें जो इस साल के जो चर्चा का विषय है उसमें किन किन क्षेत्रों, किन किन विषयों को लेकर के जो है चर्चा है वो आतंकवाद है, क्षेत्रीय संबंधों को जो है बढ़ावा देना है और उसमें आर्थिक संबंध है, अर्थव्यवस्था को लेकर के एक दूसरे से भागीदारी को लेकर के, ठीक। इसी साल जो है जून में भारत को पूर्णकालिक सदस्य बना है। जून में जो है भारत और पाकिस्तान जो है दोनों को जो है पूर्णकालिक सदस्य के तौर पर जो है बना लिया गया। इसके पहले जो है दोनों देश जो है पर्यवेक्षक के तौर पे शंघाई सहयोग में सम्मिलित थे, ठीक। अपने एक और बात जान लीजिए कि यह जो है पूरी दुनिया के जितने भी सदस्य देश हैं इसके शंघाई सहयोग संगठन के, ये दुनिया के 40 प्रतिशत से ज़्यादा जनसंख्या जो है इसमें निवास करती है। ये सदस्य देश जो हैं शंघाई सहयोग संगठन के, इनके जो भी देश सम्मिलित हैं इनमें इनमें इन देशों में जो है दुनिया की 40 प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है। और इनकी जो भी सदस्य देश हैं इनकी जीडीपी की बात की जाए तो जीडीपी में पूरे दुनिया के जीडीपी में जो है 20 प्रतिशत का योगदान देते हैं ये, ठीक। तो विदेश मंत्री हमारी सुषमा स्वराज जो है इसमें गई हुई हैं और इससे भी संबंधित अगर जो भी चीज़ें आती हैं इसको आप लोग देखने का प्रयास कीजिएगा और ज़रूर प्रयास कीजिएगा। तो फ्रेंड्स बस इतना ही था और कुछ था नहीं जो इम्पोर्टेंट जो आप लोग को बताया जा सके। तो इतना ही मैं बोल करके जो है अब मिलते हैं कल। और एक और बात हम बताना बताना चाह रहे हैं कि जो प्रायद्वीपीय भारत की नदियों, बंगाल की खाड़ी की खाड़ी की तरफ जो नदियाँ गिर रही हैं उनके बारे में जो है हम शाम को पाँच बजे के लगभग में एक वीडियो अपलोड कर देंगे, आप लोग जरूर देखिएगा उसको भी। तब तक के लिए दीजिए यार, मिलते हैं कल, नमस्कार।